दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम लोग एक जेन्युइन तरीका सीखेंगे बीस हजार रुपए मंथली कमाने का इन अ इजी वे। तो कैसे ये बीस हजार रुपए हम कमा सकते हैं और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आपको दिन का केवल 20 से 30 मिनट का टाइम ही देना है और इतने टाइम में आप ये बीस हजार रुपए तक का महीना कमा पाओगे। तो दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि स्किप अगर आप करेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा आपका कौन सा पॉइंट मिस कर गए आप, और फिर आप वो पूरी तरह से अप्लाई नहीं कर पाएंगे जब आप उन चीज़ों को करना शुरू करेंगे कि आपको पैसा कैसे कमाना है। सब डिजिटल होगा, सब ऑनलाइन ही है, लेकिन कैसे करना है वो वीडियो में पॉइंट टू पॉइंट बताया गया है। पूरी वीडियो को देखिए बिना स्किप करे हुए, और उम्मीद है आप भी इसको अचीव कर पाओगे। आपका मेज़बान तौकीर हुसैन एक बार फिर से अपने यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत करता है। दोस्तों, ज़्यादा डिले नहीं करेंगे, चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ। वीडियो के एंड में फिर एक बार तफसीली बातचीत करेंगे।
Hi guys and welcome back to the channel.
चलिए।
आज मैं आपको एक बहुत ही जेन्युइन और सिंपल तरीका बताऊंगी to earn twenty thousand rupees per month. In fact आप स्क्रीन पे एक प्रूफ ऑफ पेमेंट्स भी देख सकते हो। इसके लिए आपको कोई Investment नहीं चाहिए, कोई प्रायर नॉलेज नहीं चाहिए और ये पैसा आप घर बैठे कमा सकते हो सिर्फ दिन में ट्वेंटी मिनट्स डिवोट करके। तो हुआ क्या कि मैंने एक पर्टिकुलर वीडियो के कमेंट सेक्शन में एक कमेंट देखा जहां एक स्टूडेंट ने लिखा था कि मैं सिर्फ इलेवेंथ क्लास में हूं एंड इलेवेंथ क्लास में पढ़ने के बावजूद मैं दिन में twenty to thirty minutes devote करके ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज कमा चुका हूं इन दी लास्ट थ्री वीक्स। मुझे ऑनेस्टली ये पढ़ के बहुत ही हैरानी हुई थी एंड मैंने सोचा कि एक बार एटलीस्ट उनका चैनल जाके देखे तो सही कि उसमें है क्या। एंड I noticed कि उन्होंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं on a topic called user testing. ये चैनल था यश पाटिल का एंड उनके चैनल पे सारी वीडियोस इतनी जेन्युइन थी कि मेरा इंटरेस्ट बनने लगा to learn more about user testing. And फिर मैंने और सर्च किया तो मुझे एक और चैनल मिला जिसका मैं यहाँ पे नाम नहीं लूंगी, बट ये चैनल है रोनिक राय का एंड उन्होंने भी यूजर टेस्टिंग के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बना रखी थी। मैंने यश और रोनिक को रीच आउट किया and I am so happy and grateful to share कि उन्होंने इतनी डिटेल में मुझे एक्सप्लेन किया कि यूजर टेस्टिंग क्या होता है, कैसे कोई इससे पैसा कमा सकता है। So let me start off with user testing and proper detail कि आप इससे पैसा कैसे कमा सकते हो। यूजर टेस्टिंग का ये मतलब होता है कि मान लो मैं कोई कंपनी हूं और मेरी वेबसाइट है, तो मैं आपकी ओपिनियन, यूजर की ओपिनियन जानना चाहूंगी कि मेरी वेबसाइट कैसी है और इसमें मैं क्या इंप्रूवमेंट्स ला सकती हूँ। तो इसके लिए कंपनी एक प्लेटफॉर्म के ऊपर अपनी वेबसाइट को रजिस्टर करती है। जो प्लेटफॉर्म सबसे ज्यादा यूज किया जाता है इसके लिए उसका नाम है यूजर टेस्टिंग। सो उस वेबसाइट के ऊपर वो अपनी वेबसाइट को रजिस्टर करेंगे एंड then आप एज अ यूजर एक टेस्ट लोगे जहां पे आप मान लो एक ट्रायल लेते हो उस वेबसाइट को चेक करने का, जिसे बोलते हैं टेस्ट, एंड आप अपना फीडबैक शेयर करोगे कि आपको वो वेबसाइट कैसी दिखाई दे रही है। इस फीडबैक को देने का वो आपको पेमेंट देते हैं क्योंकि उस फीडबैक के दम पे वो अपनी वेबसाइट को इंप्रूव कर सकते हैं। So this is what is called as user testing. अब सवाल आता है कि इस टेस्ट में होता क्या है। सो, जब आप किसी वेबसाइट को टेस्ट कर रहे होते हो, आपकी स्क्रीन रिकॉर्ड हो रही होती है, साथ ही साथ आपकी वॉइस भी रिकॉर्ड हो रही होती है, यानी कि वो चाहते हैं कि आप साथ-साथ में बोलो भी कि आपको एक्सपीरियंस कैसा दिखाई दे रहा है। जैसे हो सकता है कि आप बोल रहे हो कि ये वाला लैंडिंग पेज मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, इसमें ये वाली इमेजेस जो हैं ये मुझे इस तरह से अच्छी लग रही हैं। तो आप बेसिकली अपने थॉट्स को वर्बलाइज करते हो जैसे जैसे आप उस वेबसाइट को यूज करते हो। कुछ टेस्ट में वो आपको अपना वेबकैम भी ऑन करने को कहते हैं, लेकिन सभी टेस्ट में ये ज़रूरी नहीं होता। इसी के साथ साथ वो आपको कुछ डायरेक्शंस भी देते हैं टेस्ट के पहले। जैसे मान लो कि अगर अमेजॉन ने एक टेस्ट कंडक्ट करना हो तो वो कहेंगे कि आप सर्च बार पे जाओ, किड्स क्लोथ सर्च करो एंड देन कोई भी एक क्लोथिंग को कार्ट में ऐड करने का प्रोसेस इनिशिएट करो। उसके बाद जब टेस्ट खत्म हो जाता है तो आपको कुछ क्वेश्चंस भी पूछते हैं, जैसे कि आपका एक्सपीरियंस कैसा था, वेबसाइट को यूज करना आपको डिफिकल्ट लगा या इजी लगा, और क्या इंप्रूवमेंट्स की जा सकती हैं जिससे आपका एक्सपीरियंस और बेटर हो पाए। सो ये तो था टेस्ट को लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि इसके लिए कौन से स्किल्स रिक्वायर्ड होते हैं। जैसा कि मैंने इनिशियली भी कहा, इसके लिए कोई एजुकेशनल या कोई भी स्किल्स की रिक्वायरमेंट नहीं है। सिर्फ एक रिक्वायरमेंट है कि आपकी इंग्लिश फ्लुएंट होनी चाहिए, क्योंकि जब आप टेस्ट लेते हुए बोल रहे होगे तब आप इंग्लिश में एक्सप्रेस करोगे अपनी थॉट्स। अब सवाल आता है कि आप यूजर टेस्टिंग के इस पूरे प्रोसेस को ज्वाइन कैसे करोगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, एक वेबसाइट है कॉल्ड यूजर टेस्टिंग। आप सबसे पहले वहां पे अपनी प्रोफाइल बना के उसे कंप्लीट करते हो। उसके बाद आप अपने पेपाल के अकाउंट को लिंक करोगे। तीसरा स्टेप होता है अपनी ईमेल को वेरीफाई करना एंड फाइनल स्टेप होगा एक प्रैक्टिस टेस्ट देना। सो प्रैक्टिस टेस्ट का ये मतलब होता है कि जितने भी टेस्ट आप बाद में दोगे जब आप वेबसाइट को एक्सपीरियंस करोगे वो सारे पेड टेस्ट होते हैं, उसका आपको पैसा मिलता है। लेकिन वेबसाइट पे एनरोल करने के लिए या ऐसा कह लो कि पेड टेस्ट के लिए एलिजिबल होने के लिए आपको पहले एक प्रैक्टिस टेस्ट देना पड़ता है। ये प्रैक्टिस टेस्ट हर यूजर के लिए बिल्कुल सेम होता है। तो रोनिक ने मुझे ये चीज रिकमेंड की थी कि आप एक वीडियो शेयर कर सकते हो अपने व्यूअर्स के साथ, जो मैं लिंक कर दूंगी डिस्क्रिप्शन में, जिसे देख के आप समझ सकते हो कि प्रैक्टिस टेस्ट को क्वालिफाई कैसे करना होता है। अब एक बार आपका प्रैक्टिस टेस्ट क्वालिफाई हो जाता है, फिर आप पेड टेस्ट के लिए एलिजिबल हो जाते हो। तो अब सवाल आता है कि आपको ये पेमेंट कितनी करते हैं। यहाँ पर यश के बहुत ही अच्छे इनपुट्स थे। ही मेंशन कि जो टेस्ट की प्राइसिंग होती है वो तो फोर डॉलर से नाइन्टी डॉलर तक है, लेकिन वो वेरी कैसे करती है कि आपको जनरली वन डॉलर पर मिनट ऑफर होता है। तो most of the test are ten dollars के, यानी कि दस मिनट के लिए आपको वेबसाइट को टेस्ट करना होता है, एक्सपीरियंस करना होता है और उसके आपको टेन डॉलर्स की पेमेंट होती है। अब यही मान लो अगर आप सिक्सटी मिनट्स के लिए, एक घंटे के लिए किसी वेबसाइट को टेस्ट कर रहे हो, इन दैट केस आपको सिक्सटी डॉलर्स मिलते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो यश ने ही मेंशन किया था कि जो टेस्ट टेन डॉलर्स के आसपास के होते हैं वो होते हैं रिकॉर्डेड टेस्ट, यानी कि उसके अंदर आपको किसी के साथ भी बात नहीं करनी होती, सिर्फ आपका स्क्रीन रिकॉर्ड हो रहा होता है और आपकी वॉइस रिकॉर्ड हो रही होती है।
लेकिन जो थर्टी डॉलर, सिक्सटी डॉलर या नाइन्टी डॉलर वाले टेस्ट हैं उनको बोलते हैं लाइव टेस्ट। उसके अंदर उस कंपनी का कोई एजेंट होता है जो आपके साथ लाइव बात करता है in a Zoom call, and वो जूम कॉल में आपके साथ प्रेजेंट होता है और आप उनसे बात करते करते उस वेबसाइट को टेस्ट करते हो और अपनी फीडबैक को लाइव शेयर कर रहे होते हो। सो ये दो तरह के टेस्ट हैं। जो लाइव टेस्ट हैं उनकी पेमेंट ज़्यादा होती है और जो सिंपल रिकॉर्डेड टेस्ट हैं उनकी पेमेंट थोड़ी कम होती है। दोनों ही तरीके से आप काफ़ी अच्छी इनकम अर्न कर सकते हो इन अ मंथ। जैसे कि यश ने अपना एग्जाम्पल दिया था कि वो लास्ट थर्टी डेज में फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज अर्न कर चुके हैं फ्रॉम यूजर टेस्टिंग। ये जितनी भी पेमेंट आपको होगी ये होगी पेपाल के थ्रू, जो कि आपने अपने बैंक अकाउंट के साथ लिंक की होगी एंड डायरेक्टली वो अमाउंट आपको अपने अकाउंट में आ जाएगी। अब जैसे यश इलेवेंथ क्लास में है तो अगर कोई और पर्सन भी माइनर है इस समय तो इन that case वो अपने पेरेंट्स का अकाउंट भी लिंक कर सकते हैं ताकि पेमेंट उनके अकाउंट में रिसीव हो जाए, क्योंकि आपको अपने पैन कार्ड की डिटेल्स भी देनी होगी। अब ये सवाल भी आपके दिमाग में आ सकता है कि क्या मुझे पेपाल को लिंक करने के लिए या फिर कि इस पेमेंट को रिसीव करने के लिए या फिर कि इस पूरे प्रोसेस में एक भी रुपया खर्चने की जरूरत है, एंड उसका answer is simply no. Even Yash ने ये चीज मेंशन भी की थी कि इस मेथड को इसीलिए जीरो Investment मेथड कहा जाता है। सो आई होप कि इन सब इनपुट से आपको यूजर टेस्टिंग के बारे में काफी क्लैरिटी मिली हो। I would recommend कि आप यश और रौनक दोनों के चैनल जरूर चेक करो and I would also like to thank them a lot for helping you all. And अगर आप कुछ और ऐसे जेन्युइन मेथड जानना चाहते हो जिनमें प्रॉपर मैं रिसर्च करके ऑथेंटिकली आपको बताऊं कि क्या तरीके हैं to make money online, then just मुझे एक येस लिख दो कमेंट्स में ताकि मुझे फीडबैक मिल जाए। ऑनेस्टली मेरे को बहुत डर लग रहा था ये वीडियो बनाते समय, because ये make money online वाली वीडियोस जो होती हैं बहुत स्कैम वाली भी होती हैं, लेकिन I will try my best to make sure कि आपके साथ कभी भी ऐसा ना हो and you are genuinely able to make a good amount of money while also studying या working alongside. Thank you so much for watching this guys and all the very best.
दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पूरी समझ में आई होगी कि क्या करना है और किस मेथड से ये अर्निंग का तरीका बताया गया है, यानी ये क्या मेथड था जिससे ये अर्निंग हो रही है। ये बिल्कुल जेन्युइन वे है। You are doing a smart way to earn your money. आप पैसा कमाने के लिए स्मार्ट वर्क कर रहे हैं, वहां से आपको ये पैसा आ रहा है। बस एक कंडीशन थी इसमें कि आपकी अंग्रेजी इंग्लिश थोड़ी अच्छी होनी चाहिए दोस्तों, है ना। तो दोस्तों इसी तरह साथ बनाए रखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली हर इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। खुश रहिए, खुशियां बांटते रहिए, अपना, अपनों का, अपने समाज का बहुत ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।